तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को अगर देखोगे तो जनरली इसको बच्चे डाउट लेके आते हैं और परेशान रहते हैं थोड़ा सा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, उसकी अपनी खुद की फ्रीक्वेंसी दी हुई है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्रीक्वेंसी यहाँ पे थ्री मेगा हर्ट्स दिया हुआ है, ठीक है ना, ये बात समझ में आ रहा है। Pass through from vacuum to a dielectric medium, मतलब dielectric medium कई टाइप का होता है, मैग्नेटिक नॉन मैग्नेटिक किस टाइप का ये नहीं बताया गया है। रिलेटिव परमिटिविटी यहाँ पर फोर है, तो ये कहता है कि वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी में क्या फ़र्क पड़ेगा, इस टाइप के इसको हम मुझे सॉल्व करना है। वेवलेंथ दूसरे मीडियम में हमें लैम्डा निकालना है प्यारे बच्चों। तो लैम्डा दूसरे मीडियम में निकालने के लिए तुम्हें ये बात पता होना चाहिए कि वो मीडियम किस टाइप का है, dielectric medium किस टाइप का है, मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा, मैग्नेटिक है नॉन मैग्नेटिक है, ये वाली चीज़। तो सबसे पहले तुम्हें ये समझना चाहिए कि रिलेटिव जो होती है, relative magnetic, relative magnetic permeability, permeability क्या चीज़ होती है, I hope कि आप पढ़े होंगे। रिलेटिव परमिएबिलिटी एक रेशियो होता है कि permeability of the medium of medium, जिस मीडियम की रिलेटिव परमिटिविटी डिफाइन कर जाए तो relative permittivity of medium divided by permeability of free space या वैक्यूम। फ्री स्पेस या वैक्यूम से जो रेशियो आता है उसको हम बोलते हैं रिलेटिव परमिएबिलिटी म्यू आर। तो mu of medium mu of free space, ये वाली चीज़। तो ये कहा जा रहा है कि अब मीडियम बताया नहीं गया तो मैं नॉन मैग्नेटिक मीडियम ले ले रहा हूँ। Non magnetic, non magnetic medium, non magnetic medium के लिए for practical purpose, for practical, practical purpose जो होता है non magnetic materials medium, for example air ले लो, वाटर ले लो, ठीक है ना। हालांकि समुद्र का वाटर लोगे, प्योर वाटर लोगे, अलग अलग स्लाइटली थोड़ा थोड़ा चेंज आएगा, उतना डेप्थ में हमें नहीं जाना है। प्लास्टिक ले लो, ठीक है, बोन ले लो, ईटीसी, एल्युमिनियम ले लो, इनका जो रिलेटिव परमिटिविटी होता है लगभग वन के बराबर होता है। तो क्यों वन के बराबर होता है? क्योंकि म्यू लगभग इनका म्यू नॉट के बराबर होता है। तो म्यू आर की जो वैल्यू होती है लगभग लगभग वन के आसपास मैं ले सकता हूँ नॉन मैग्नेटिक मटेरियल मीडियम। ये बात आपको यहाँ समझने वाली बात है। तो मैंने मान लिया दिया नहीं था मीडियम, तो एक काम करते हैं यहाँ पे, अब सब हम सबको पता है कि अगर एक मीडियम से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये अपनी मीडियम, मीडियम फ्री स्पेस थी, यहाँ पर फ्री स्पेस म्यू नॉट था, तो इधर गई है तो फ्रीक्वेंसी कभी नहीं चेंज होता है। ये मीडियम वन है तो मीडियम वन में अगर फ्रीक्वेंसी एफ वन है तो मीडियम टू में भी frequency F two F F two जो है वो एफ वन के बराबर हो ही होगा, क्योंकि जो फ्रीक्वेंसी होती है प्यारे बच्चों वो सिर्फ एंड सिर्फ फ्रीक्वेंसी, एक मिनट, ये जो है, हाँ, जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सिर्फ, अगर यहाँ फ्रीक्वेंसी एफ वन है तो frequency F one F one F one और एफ टू बराबर होंगे, क्योंकि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सिर्फ एंड सिर्फ सोर्स बदल सकता है, जहाँ से वेव आ रही है तो फ्रीक्वेंसी नहीं बदल सकती। इसका मतलब ये हुआ फ्रीक्वेंसी बीकेम हाफ, ये ऑप्शन गलत है, रिमेन्स कांस्टेंट, तो सी ऑप्शन के चांस बनते हैं, इसके भी चांस बनते हैं, फ्रीक्वेंसी इसमें भी कांस्टेंट, लेकिन वेवलेंथ तो हमें निकालना पड़ेगा ना भाई, तो वेवलेंथ हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो वेवलेंथ कैलकुलेट करने के लिए ये जो मीडियम है, ये जो मीडियम टू है जिसमें अपनी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव गई है, और ये मीडियम वन से गई है, मीडियम वन जो कि फ्री स्पेस था, यहाँ पे अपना फ्री स्पेस था, तो किसी भी मीडियम में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसकी जो स्पीड है, इसमें इसमें तो लाइट की स्पीड सी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, तो इसमें जो स्पीड होती है, आई होप कि आपको पता है इस मीडियम का परमिटिविटी और परमिएबिलिटी अंडर रूट। तो जब इसको तुम वन अपान यहाँ से म्यू की वैल्यू रखोगे तो यहाँ से म्यू नॉट म्यू आर और epsilon R epsilon naught under root, ठीक है ना। अब ये वाली चीज़, अब यहाँ से इसको तुम लिख सकते हो एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट को साइड में ले सकते हो, और इसको तुम ले सकते हो यहाँ से relative permeability, relative permittivity epsilon R, और इसको तो लाइट की जो स्पीड होती है वन अपान यहाँ से mu naught epsilon naught under root, तो इसको मैं यूज करूँ तो भी इज इक्वल टू आएगा C upon mu R epsilon R under root यहाँ से। अब ये जो चीज़ है ये यहाँ से मुझे मिल गया। अब मैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा देता हूँ कि जो यहाँ पे एप्सिलॉन आर इसकी वैल्यू यहाँ फोर दिया हुआ है, म्यू आर मैंने approximately non magnetic material consider करके वन ले लिया, तो जो स्पीड यहाँ हुई होगी तो वो सी यहाँ से one multiplied by four speed under root यहाँ से आ जाएगी सी बाई टू, तो स्पीड इसकी आधा हो गई। तो सबसे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वैक्यूम से गई है, तो अब एक फार्मूला लगा दो, यहाँ से स्पीड आधी हो गई तो फार्मूला अगर लगा दो C is equal to F upon lambda, तो V is equal to F upon यहाँ से लैम्डा डैश। तो अगर मैं डिवाइड कर दूँ यहाँ से तो सी अपान वी और यहाँ से लैम्डा अपान लैम्डा डैश, तो सी अपान जो v की वैल्यू है वो c by two that is two, और यहाँ से लैम्डा और लैम्डा डैश, तो जो लैम्डा डैश आ गया वो लैम्डा आधा आ गया, वेव लेंथ आधा हो गया और फ्रीक्वेंसी सेम रही होगी, तो वेव लेंथ हाफ और फ्रीक्वेंसी सेम हो गई। मतलब ये हुआ वेव लेंथ फ्रीक्वेंसी ये गलत है, ये गलत है, बहुत डबल नहीं हुआ, बी ऑप्शन अपना सही हो जाता है।